तो नमस्कार दोस्तो जोबगार श्टेडी चनल में आप सभी का एक बाई फिर सब बहुत भुत सागत है तो फ्रेंट सबसे पहले मैं आप सभी को दुरगा पुझा की हारड़ेग सुबकाम ना है तो फ्रेंट चले बाते हैं अपने में टोपिक में आज से हम स्थार्ट करने है हर एक्जाम में और काफी असान सी चेप्टर है अगर थोड़ से ध्यान देंगे तो आपकी यह चेप्टर में मस्त कमांड बन जाएगी आप किसी भी कोशिन को चुटकियों में सुल्फ कर लेंगे विदिन फाइब सेकंड ठीक है तो देखिए यहां पर हमने दो पार्ट ल है अगर दोनों एक डिर्फ न में जा रहे है थो दोनों की स्पीड जो होती है और और श्रम में इसकी अपोजेट यानिकि माइनस हो जाती तो दोस्तों देखिए इससे आपको किस तरह समझना है तो आप इसको आप अपने फिजिकल अडिकल अब सकते हैं ठीक है फ्रैक्यर एक प्लस आप दुन में हो जाती याने, दोनों की इडिशन हो जाती है बट अब स्ट्रिम में क्या होती, यानि की वाटर चे उस डिलिक्षन में जा रहे हैं और आप इसके याने की एगंड्स ता मोशन जाते हैं, तो यह आपको आगे से फोर्स देता है और आपको तेड़ने से समझना है तो चलिए कंसेट आप समझ गये हैं अब हम बढ़ते हैं आगे वीडियो के तरफ कोस्टिन करें तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें अब बगल में जो बेंड आइकन है उसे आप इनेवल कर दें इससे आपको क्या होगा हम जब वीडियो डालेंगे आपको उ रोट रोट डाउन रीवर त्वेटिवन किलोमिटर पर आवर रोट अपर नइन किलोमिटर पर आवर की उलुकित से और ये फ्रेंड रोड अप पोल या उससे आपको समझ जाना है तो इसमें जा रहा है कितना 9 km पर आवर के स्पीड से अब देखे क्या करना है जैसे कि हमने आपको बता है कि अगर जो याre से जा रहे हो तो उसकी एड हो जाती है तो यानि कि यह जो बोट हो गई बोट को हम बी निमान लेते हैं प्लस वाटर को हम डबलू इस्ट्रिम को हम रीबर को वाटर से डिनोट करेंगे ठीक है इस इकल टू यह दिया गया है 21 और आगे यहां पर आते हैं तो बोट माइनस डबलू करेंगे क्योंकि आपको पता है अगर जो आप स्ट्रिम जाती है तो स्पीड घड जाती यानि कि आपस मे एक क्या लिखेंगे लिखेंगे बोट की भेलू दी गई हम वाटर के निकालनी है तो 21-बोट है इस तरफ चला जागा यह इस तरफ आ जाएगा तो यह 15 हो गया और इसे माइनस करेंगे तो 6 किलो मेटर पर आवर इस क्वेशन का एंसर हो जागा तो दोस्तों अगला कोशन यहाँ पर स्विमर कें स्विम डाउन स्ट्रिम एट 14 किलोमेटर पर आवर और स्ट्रिम एट 6 किलोमेटर पर आवर तो देखें यह भी काफी असान से सवाल है दोस्तों इस चेप्टर की सब कोशन काफी आसे ने बस आप ध्यान से वीडियो को देखें एक-एक स्टैप कर दोले हैं आपको क्या वता है र empresa में now zo जाती है और Boss बैटS कंसे डाउन फेखें और स्ट्रिम ब Merci यह माना अगला सब्लेगा कि ELT कि यह आप स्ट्रिम जाता है तो अपस्ट कितना है यह करना है तो आपको क्या करना है तो यह आजाए आपको कितना है तो इस इकल टुट टुट्वट्श और S की value आजेगी 10 तो दोस्तो S की value आपकी आगई 10 आपको आप क्या निकालना है What is the speed of swimmer आपको swimmer की speed निकालना है ठीक तो swimmer की speed यहां पर क्या आगई 10 आगई तो इस question का answer हो गया यह अगर जो आपको पूछा जाता water की speed तो आपको भी एक equation में डाल करके इसका answer निकाल लेते हैं ठीक है तो सब्सक्राइब के हम आपको यहां पर बता रहे हैं water की value निकालनी थी 14 में से हम माइनस कर देते 10 तो आजाता कि इतना चार आजाता ठीक चार किलमेटर पर आवर तो बढ़ते हैं सब्सक्राइब के तरफ देखें काफी जीजी सब्सक्राइब हम जल जल कर लें क्योंकि चेप्टर बहुत ही आसान है जल से जल इससे खत्म करके नेक्स चेप्टर स्टार्ट करने वारे ठीक है कि अगला इसना इस पीड्म टार्ट में इन धर्रैक्शन अप्डीे सट्रीम गांडर आवर्ण इसंड-बवाट्म टार्म टाइस नंकि संट्रौर अगले में प्लबट किलोमेटर पर आवंगे स्थेल यान की एक पतिन प्वाटर देखक फॉट्व निकाल लेते हैं ठीक है फिप्टेन-डब्लू वहाँ चल जाएगा तो डबलू की बेलू यान की स्थेंच की वहलू कितनी 1.5 km तो यह आज आए अपके कितना 13.5 किलो मेटर पर आवर दोस्톤 वी की पेलू आपके आगरे कितना 13.5 किलो मेटर पर आवर अब दीखिए आगे क्या कहा जार आपको कि क्या बनती है एक दिस्क्रिम की क्या बनती है टीक है ध trophies टो दो यह एगंस्ण दिस्ट्रिम iki अटाएं सब्सक्राइब हमें निकलने तो थे बनती है रहे हमें किया निकलन स्पीड की स्पीड को अuleक पर लेहे स्ट्रिम?.. एश॥ бол डॉट अज़रों को ज़ window कि हमें पहले साब पता वाटर की स्पीड वान पॉट फाइब यहां पर नॉट इक तो हम से यहां पर लिखें वान पॉट फैब और इस की वहीं निकाल लेंगे तो स्की वहीं निकालेंगे तो हमारे पास आजेगा कितना हम 12 जगा ठीक है तो 12 किलोमेटर पर 12 किलोमेटर पर आवर हो गया इस कोश्चन का एंसर ठीक है जो तो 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 काफी चेप्टर है उम्मीद आपको समझ में रहे हम सारे कोश्चन राके से याद वसर की बुक से सॉल्व कर रहे हैं ठीक है तो देखिए अगला कोशन यहाप है ये जाना ना बिमाले यह युल्ड चलब करते लिए जिचस धुरोक्या कुश्चन ज समय हुआ तो 30 AM 9 30 का रिंट में ट्रौकान उम्मीटर पर ऋप्ष्ट्रेम में जब जा रहा है तो स्वाटटन किलोमेटर पर आवर हो जाती है यइट पर तो इस पीड हमें आपर निकालने तो इसका स्पीड क्या आगे अब जस्ट यहां पर सिंपल से सलुइशन एडिशन करेंगे दोन को काटेंगे टूएस इस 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 इकल टो आजगा 11 और एसकी एसकी भेलिव में आप निकालेंगे तो 11 बाइटू तो यह आपका कोशिन आपर आप वाटी तो इस स्पीड ऑश्यमर यानिकी स्पीड यह आगया यानिकी क्या 5.5 ते यह तो 5.5 इस कोश्चिन के इंसर आपके आपके आगे 5.5 किलोमेटर पर आवर बढ़ते हैं नेक्स्ट कोश्चिन की तरफ जल से तो दोस्तों देखें अगला कोश्चिन कोश्चिन न बढ़ा यानिकी वाटडर की निकाललें तो इसमें क्या कह राया तीन घंटे में एक स्विमर है 21 किलोमेटर डाउन डिस्ट्रिम जाता है ठीक है । लाटे लिखते हैं से तो कि तो दीखें यहाप यह ने लिख लिए और यह दिगा ही कितना 21 किलोमेटर डाउन इस्ट्रिम तो कि ते पर तीन संद्क किलोませं पुम्हें शलता है तो फोस्क्राइब स्था क्योंड था पर चते सर्म होती है तो डिस्टैन्स हमार इस से tam arah 211 ओरcoat तो यह होजगा सात यहाँ खंटर यहाँ पर आजाया ठीक है और यहाँ पर क्या कार रहा है कि अगा यानकी डावनस्ट्रे में 15 किलोमेटर एंड्सट्राइब सब्सक्राइब होगी तो हम यहाँ पर माइनस करेंगे और इसकी वेलु यह क्या दी गई 15 किलोमेटर बट सेम टाइम कहा जा रहे तो 15 किलोमेटर को हम डिवाइट करेंगे तीन से तो यहाँ जगा कितना पहांच आ जाएगा तो बस सिंपल सी सलुपसिन जिसे हम करते आ रहे हैं यहाँ जगा माइनस सिक्स यानिकी वन किलोमेटर पर आवर इस कोशन के इंसर हो जाएगे बढ़ते हैं नेक्स कोशन की तरफ दोस्तों अमीद आपको अच्छे समझ में आ रहा होगा सारी कोशन देखिए अगला कोशन यहाँ पर तो देखिए यह हिंदी वाले जो पार्ट है दोस्तों स्टार्ट होगी और यह जा करकी यहां पर यह चाहरा है तो इसपर यहां पर करेगए यहां पर कहा जा रहा है इस दोनों के बीच के जो डिस्टेंस एगाया आपको कितना एक सो आट किलोमिटर की कि डिस्टेंस आपको बताया अब क्या कह रहा है मिलेंग समय after how much time will they meet each other यानि कि दोनों एक एक दुसरे को कितने time में मिल पाएंगे यानि कि आपको time निकालना इस question में तो देखे किस तरह से question को solve करते हैं ऐसा आमने time and distance पे भी काफी बार solve किया था तो देखे यहाँ पर boat one की जो speed दी गए है दोस्तों और boat two की speed जो दी गए है दोस्तों यह देगा है 15 km पर hour तो दोस्तों देखे यह case को आप time and distance में ला सकते हैं क्योंकि यहाँ पर क्या बताया जा रहा है distance दिया गया और दोनों एक ही direction की तरफ आ रहा है और speed दिया गया तो दो चीज की speed जब दी रहती है तो हम इस पर क्या करता है relative speed यूज करते हैं तो relative speed अगर जो इस पर आप यूज करेंगे तो आपको निकलना है यहाँ पर है time निकलने है अगया is दिस्टेंस बाइश स्पीड तो डिस्टेंस आपका है यहां पर 108 किलोमेटर और इस पीड आपने एड़ करके निकाल लिया 27 किलोमेटर तो यहां पर लिखेंगे 27 किलोमेटर अब बस आपको क्या करना है तो यह आपका काटेंगे इसको तो दोस्तों आपके साथ पार्ट वीडियों अगले वीडियो में तो यह था हमारा क्या यह था हमारा तो बाड़ी सब्सक्राइब करें लुक्त को जबनेने के लिए ब्लोट उस्कराइब करें बहुत-एंक एれ और थे इंडीक नािक बहुत-बहुत धन्यावारें थेमित्वस कॉर्ण्य वारखrice करें अच्छ से जमके ही करिए 있으 fps घंब